Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the dailycurrentaffairs of 3rd of May 2022. तो गाइस आज है तारीख 3 मई 2022 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइस अगर आप लोग को इस टॉप News Analysis यानी टीएनए का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है। जैसे आप लोग उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ओपन होगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस टीएनए के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज इस प्रकार से आपको ये चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुत सिंपल सा तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम पर जाना और जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना DeepakYadavEducation. जैसे आप लोग टाइप करोगे आपके सामने इस प्रकार से ये तीनों चैनल ओपन हो जाएंगे। एक के आगे आंसर राइटिंग लिखा है, एक के आगे यूपीएससी लिखा है और एक के आगे कुछ नहीं लिखा है। लेकिन यहाँ पर भी आपको 18,000 प्लस सब्सक्राइबर्स मिल जाएंगे। तो तीनों को ही जाकर ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पर टीएनए का पीडीएफ, द हिंदू का पीडीएफ और साथ ही साथ डेली बेसिस पर आंसर राइटिंग भी करवाई जाती है। नाउ एट द लास्ट अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर कनेक्ट होकर आप मुझसे अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो। नाउ स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे हम लोग बात करेंगे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में। तो ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम क्या है, आज के टाइम पर इसके अंदर बदलाव करने के बारे में चर्चा की जा रही है। तो क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं, क्या आवश्यकता पड़ गई बदलाव करने की, क्या-क्या सजेशन यहाँ पर दिए गए हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे कवर करवाई गई हैं। तो इस आर्टिकल को आप लोग सिंपली जीएस पेपर 2 पॉलिटी से रिलेट कर पाओगे, ठीक है। और ये जो आपका एनालिसिस होता है ये डेली बेसिस पर 360 डिग्री के अंदर कवर किया जाता है, मतलब कि हर एक टॉपिक को पूरे डिटेल से कवर किया जाएगा, उसका क्या एस्पेक्ट है, क्या यहाँ पे डिसएडवांटेज एडवांटेज, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी उस पर्टिकुलर आर्टिकल को लेकर वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे कवर करवा के दी जाती है। तो पहले हम लोग कवर करते हैं बेसिक को, आखिरकार यहाँ पे इसको लेकर चर्चा क्यों हो रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाई कोर्ट और स्टेट्स को 2 महीने दिए हैं कि भाई जो आपका क्रिमिनल ट्रायल है इसके अंदर बहुत सारी कमियां हैं और जल्दी से जल्दी इन कमियों को सुधार लो, इन कमियों के अंदर आपको सुधार करना होगा अपने क्रिमिनल ट्रायल सिस्टम के अंदर। तो ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिया। इस आर्टिकल को द हिंदू ने कवर किया है, डिटेल्स यहाँ पे कवर किया है। इस पूरे आर्टिकल को मैंने आगे कॉपी पेस्ट कर दिया है, तो यहीं से एक एक करके समझेंगे। देखो इसके अंदर एक गाइडलाइन के बारे में चर्चा की गई है, draft rules of criminal practice 2020। Now ये जो ड्राफ्ट रूल है ये यहाँ पर रिकमेंड करता है, ये यहाँ पे रूल ये बोलते हैं, ये बोलता है कि जो इन्वेस्टिगेशन है उसके अंदर आज के टाइम पर रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, बदलाव करने की ज़रूरत है, ट्रायल के अंदर बदलाव करने की ज़रूरत है। दैट इज़ वाई यहाँ पर आपको क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर एक बदलाव करना चाहिए। तो जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो क्या है, तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पर ये एजेंसी है हमारे गवर्नमेंट की, प्लस यहाँ पे जो भी क्राइम है उस क्राइम को रोकने के लिए यहाँ पर काम किया जा रहा है, ठीक है। कुछ कानून हैं जो कि क्राइम को रोकने के लिए काम करते हैं। ये पूरा का पूरा हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, जो भी यहाँ पर क्राइम हो रहा है उसको रोकने में मदद करता है हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, ठीक है। तो ये सिंपल सा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम क्या है, आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अब क्वेश्चन यह है कि इस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का ऑब्जेक्टिव क्या देखने को मिलता है, मतलब क्यों हम लोग इस जस्टिस सिस्टम को बनाए हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आप देख पाओगे यहाँ पर यह है कि हम लोग क्या कर सकें, जो अपराध है, अपराध की घटना को रोक सकें, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट ये देखने को मिलेगा, इसी वजह से हमारे पास ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे, ताकि हम लोग कोई क्रिमिनल है, कोई अपराधी है तो उसको यहाँ पे पनिशमेंट दे सकें, उसको दंड दिया जा सके, इसी वजह से यहाँ पर ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को बनाया गया। साथ ही साथ उस क्रिमिनल को सुधारा जा सके। प्लस यहाँ पे कोई विक्टिम है, मतलब कि एक व्यक्ति है जिसने एक क्राइम किया है, लेकिन जिसके अगेंस्ट में क्राइम किया है वो तो यहाँ पे पीड़ित हो गया ना, वो विक्टिम बन गया, तो उस विक्टिम को कंपनसेशन दे सके, उस विक्टिम को एक मुआवजा मिले, तो इसके लिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम काम करता है। साथ ही साथ यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर काम करता है। साथ ही साथ यहाँ पर इन फ्यूचर यानी भविष्य में जो ये अपराधी है इसको रोकता है कि ये दूसरा कोई अपराध ना करे। तो इसी वजह से क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम हम लोग लेकर आए थे और इसी चीज़ के ऊपर आज के टाइम पर ये फोकस करता हुआ नजर आता है। क्लियर हुआ? तो आई होप आप लोगों को यहाँ पर पहली चीज़ तो ये सी जे एस समझ में आ गई होगी। इसको आगे मैं सी जे एस बोल दूंगा, बार बार ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम बोलना पड़ रहा है। क्लियर हुआ? अब बात करते हैं कि इसके अंदर रिफॉर्म्स की क्या आवश्यकता पड़ गई, सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर क्यों चेंजेस के लिए बोल रहा है, क्यों इसके अंदर ज़रूरत है रिफॉर्म्स की। तो एक एक करके पॉइंट डिस्कस करेंगे। एक बहुत बेहतरीन सा ये आर्टिकल है। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे बोला गया, जो आज के टाइम का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है ये बहुत पुराना है, ये ब्रिटिशर्स लेकर आए थे, ठीक है, ये अंग्रेज़ों के टाइम का है, आज तक हम लोग इसको चला रहे हैं। तो नाइनटीन सेंचुरी के जो लॉ हैं वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर लागू कर रहे हो, उन्नीसवीं सेंचुरी के लॉ आज भी यहाँ पर चला रहे हो, तो अपने आप में कॉन्फ्लिक्ट तो देखने को मिलेगा ही ना, क्योंकि ये बहुत पुराने लॉज आपको देखने को मिलेंगे अंग्रेज़ों के टाइम के, जो कि आज के टाइम पर आप लोग लागू कर रहे हो। तो इस वजह से आज के टाइम पर एक सुधार की ज़रूरत है, एक चेंज की ज़रूरत है, क्योंकि समय के साथ यहाँ पर चीज़ें बदल जानी चाहिए तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। टाइम के साथ जैसे जैसे सिनेरियो चेंज हो रहा है वैसे वैसे यहाँ पर कानून भी चेंज होने चाहिए। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर पहला पॉइंट ये हुआ। दूसरा पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया गया, जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का मेजर पर्पज़ है वो यहाँ पर यह है कि जो इनोसेंट व्यक्ति है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, उसके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके और जो मुजरिम है उसको पनिशमेंट दी जा सके। यही काम है, है ना इसका। ऑब्वियस सी बात है, जो क्रिमिनल है, जो अपराधी है उसको सज़ा दी जा सके और जो विक्टिम है उसको हम लोग यहाँ पे सही से उसको बचा सकें, उसके हकों का यहाँ पे ध्यान रखें। लेकिन हो क्या रहा है आज के टाइम पर, ये जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है एक टूल बन चुका है जिसका यूज़ किया जा रहा है कॉमन पीपल को हैरेस करने के लिए, ठीक है। तो मतलब आज इसका दुरुपयोग होता हुआ नजर आ रहा है। तो इसी वजह से इसके अंदर यहाँ पर एक सुधार की ज़रूरत है कि ऐसे सुधार करो कि इसका कोई दुरुपयोग ना हो पाए।
उसके बाद तीसरा आपको पॉइंट देखने को मिलेगा, इकोनॉमिक सर्वे है 2018-19 का। तो इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 के अकॉर्डिंग बात करें तो आज के टाइम पर लगभग 3.5 करोड़ केसेस पेंडिंग है। ये 2018-19 के सर्वे के अकॉर्डिंग बात की गई है, अभी और भी ज़्यादा केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो हमारे जुडिशियल सिस्टम में इतने सारे केस तो यहाँ पे पेंडिंग पड़े हुए हैं और ये ज़्यादातर जो केस है वो डिस्ट्रिक्ट सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो भाई यहाँ पर भी क्या हो रहा है, जो जस्टिस सिस्टम है वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, तो इसके अंदर सुधार की ज़रूरत है। कुछ चेंजेस करो जिसकी वजह से हम लोग इन सारे पेंडेंसी ऑफ केसेस को भी निपटा सकें। अदरवाइज आपको पता है कि देर से जस्टिस मिलेगा और देर से जस्टिस मिलेगा तो justice delayed is justice denied. आपको पता है कि अगर देर से किसी को न्याय मिल रहा है तो यहाँ पर समझो उसको न्याय मिल ही नहीं रहा है। केस हुआ है यहाँ पर आज और फिर उसकी सुनवाई हो रही है दस साल बाद में, तो यहाँ पर उसको किस प्रकार का न्याय मिल रहा है। क्लियर हुआ। उसके बाद यहाँ पर चौथा पॉइंट यहाँ पे बोला गया कि इंडिया की बात करें तो इंडिया आज के टाइम पर एक नंबर वन कंट्री बनता है। किस चीज़ में? तो किस चीज़ में यहाँ पर आप देख पाओगे भारत के अंदर सबसे ज़्यादा अंडर ट्रायल प्रिजनर्स देखने को मिलेंगे। मतलब ऐसे कैदी जो कि अभी यहाँ पर मुजरिम साबित नहीं हुए हैं, उनके ऊपर ट्रायल चल रहा है, तो इस प्रकार के जो कैदी हैं वो भारत के अंदर बहुत ज़्यादा हैं। World's largest number of under trial prisoners India के अंदर में है। इनफैक्ट यहाँ पे अगर मैं आपको प्रॉपर फैक्ट्स बताऊं तो जो एनसीआरबी का डेटा है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो का, इसके अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया के अंदर 67.2% ऑफ टोटल प्रिजन पॉपुलेशन यहाँ पे आप देख पाओगे जो कि अंडर ट्रायल प्रिजनर्स हैं। मतलब जितने भी यहाँ पर कैदी देखने को मिलेंगे उसमें से 67.2% के जो लोग हैं उनके ऊपर सिर्फ और सिर्फ अभी ट्रायल चल रहा है, वो यहाँ पे अभी मुजरिम साबित नहीं हुआ है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं चीज़ें बहुत स्लो चल रही हैं, तो इसके अंदर बदलाव करने की आवश्यकता है। तो ये भी यहाँ पर एक ज़रूरत बन गई है। उसके बाद अगली ज़रूरत क्या है आज के टाइम पर, देखो जो पुलिस है, पुलिस को हम लोग मानते हैं कि भाई एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे एडमिनिस्ट्रेशन का, हमारे जस्टिस सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट पुलिस है। लेकिन आज के टाइम पर करप्शन इतना बढ़ चुका है, वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से हम लोग देख पा रहे हैं जो ये जस्टिस की डिलीवरी है ये बहुत स्लो हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ पर सबसे बड़ी परेशानियाँ देखने को मिल जा रही हैं क्योंकि यहाँ पर प्रॉपर जस्टिस नहीं मिल पा रहा है। इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी वगैरह के अंदर भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ रही हैं और तुरंत यहाँ पे जस्टिस नहीं मिल पा रहा है लोगों को। तो इसकी वजह से भी हम लोगों को ज़रूरत है आज के टाइम पर इस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर हम लोग बदलाव कर सकें। क्लियर हुआ। आगे बात करते हैं। तो ये तो हो गई ज़रूरत कि क्यों है ज़रूरत, क्यों करना है बदलाव। अब बात करते हैं सजेशंस की, तो यहीं पर कुछ सजेशन भी दिए गए हैं कि हम लोग ये ये काम कर सकते हैं ताकि कुछ सुधार किया जा सके। सबसे पहला काम क्या कर सकते हैं, तो भाई देखो हमें ज़रूरत है सबसे पहली चीज़ ये कि जो विक्टिम है, यानी कि जिसके प्रति क्राइम हुआ है, जो क्राइम से पीड़ित है, है ना, अब यहाँ पर उस विक्टिम का थोड़ा ध्यान रखा जा सके। उस विक्टिम के लिए एक प्रोटेक्शन स्कीम को लानी चाहिए, उस विक्टिम को यहाँ पर कुछ कंपनसेशन, कुछ मुआवजा देना चाहिए ताकि यहाँ पर अपने जीवन को वो सही से व्यतीत कर पाए, क्योंकि वो पहले से ही काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस कर चुका है।
क्लियर हुआ। प्लस यहाँ पे जो क्रिमिनल ट्रायल हो रहा है वहाँ पे विक्टिम का पार्टिसिपेशन को बढ़ा देना चाहिए। आज के टाइम पर विक्टिम का पार्टिसिपेशन काफ़ी कम होता है जब ये ट्रायल चलता है तो, तो इसको बढ़ा देना चाहिए। ये यहाँ पर एक पहला सजेशन है। दूसरा सजेशन यहाँ पर दिया गया कि भाई हमने एक प्रॉब्लम ये भी देखी कि केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो उस केसेस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं? तो सॉल्व करने के लिए आपको जुडिशल सर्विस की स्ट्रेंथ को बढ़ाना होगा, यानी जजेस की संख्या को बढ़ाना होगा। आज के टाइम पर भारत के अंदर बहुत कम जजेस आपको देखने को मिल जाते हैं, हर 10 लाख लोगों के ऊपर बहुत कम जजेस हैं as compare to the other countries. दूसरे देशों के अंदर बहुत सारे जजेस यहाँ पे अच्छे से केसेस को देख रहे हैं, वहाँ पर पेंडेंसी ऑफ केसेस इतने ज़्यादा नहीं है, बट इंडिया में यहाँ पर जजेस की पॉपुलेशन कम है। तो यहाँ पे आपको अपॉइंट करना होगा, अपॉइंटमेंट करना होगा ज़्यादा से ज़्यादा जजेस का सबॉर्डिनेट लेवल पर। अब ये सबॉर्डिनेट लेवल क्या होता है तो आपको पता होगा जब भी आप लोग कोर्ट सिस्टम को देखते हो तो सबसे नीचे आता है सबॉर्डिनेट इस पिरामिड के अंदर में, देन उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आता है, देन हाई कोर्ट आता है, देन सुप्रीम कोर्ट आता है। तो यहाँ पर आपको जो जजेस हैं इनकी संख्या को यहाँ पे बढ़ाना होगा, अपॉइंटमेंट को इंक्रीज करना होगा ताकि यहाँ पे जो केसेस हैं उनको जल्दी जल्दी देखा जा सके। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर एक और सजेशन दिया गया है। सजेशन यह है कि आपको एडीआर सिस्टम लाना होगा, यानी कि ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, यानी कि आज के टाइम पर कोई मुद्दा उठ रहा है तो वो मुद्दा कोर्ट के अंदर जा रहा है, लेकिन यहाँ पर आपके पास कुछ इस प्रकार के या फिर कुछ ऐसे तरीके भी होने चाहिए कि कोर्ट के अलावा भी यहाँ पे आपके पास कोई दूसरे डिस्प्यूट रिजोल्यूशन हो कि अगर कोई कोर्ट नहीं जा रहा है तो वहाँ पे जाके अपने मुद्दे को सॉल्व करा ले। एग्जाम्पल जैसे लोक अदालत हो गया या ग्राम न्यायालय आपको देखने को मिल जाएगा, इनका प्रॉपरली हमें यूज़ करना चाहिए, ये भी यहाँ पर इस सजेशन के अंदर मेंशन किया गया। आई होप आप लोगों को काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर मिल गई है रिगार्डिंग क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। उसके बाद आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा दो। आई होप आप लोगों ने दबा दिया होगा, और जो भी हमारा टारगेट है टू के प्लस लाइक्स का वो आप लोग को आज भी अचीव करवाना है। अगले आर्टिकल पर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस आर्टिकल के अंदर हम लोग बात करेंगे आरबीआई रिपोर्ट के बारे में। आरबीआई की रिपोर्ट आई है करेंसी और फाइनेंस के ऊपर में। इस रिपोर्ट ने बताया कि भाई कोविड नाइन्टीन की जो रिकवरी है वो अभी तो प्रॉपर हो नहीं पा रही और 10 साल लगेंगे हमें रिकवर होने में। क्या 10 साल लगेंगे? बिल्कुल, यहाँ पर ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया है। क्यों बताया वो सारी बातें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। काफ़ी सारे इकोनॉमिक टर्म्स है उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सिंपली इस आर्टिकल को जीएस पेपर 3 इकोनॉमी से आप लोग रिलेट कर पाओगे। तो यहाँ पे सबसे पहले बेसिक पे आते हैं। बेसिक यह है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई की एक रिपोर्ट आई है करेंसी और फाइनेंस के ऊपर में। ठीक है, इन्होंने यहाँ पे बताया कि जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉस हुआ है दुनिया भर में या फिर इंडिया के अंदर भी जो लॉस हुआ है उसको रिकवर होने में आने वाले टाइम पर 10 साल लग सकते हैं, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताया। ये आप देख पाओगे द हिंदू का एक आर्टिकल है, डिटेल से यहाँ पर इसको कवर किया गया है। अब क्वेश्चन यह है कि इस रिपोर्ट का नाम क्या है, तो आप देख पाओगे एक और आर्टिकल इसके ऊपर। इस रिपोर्ट का नाम है रिवाइव एंड रिकंस्ट्रक्ट। ठीक है, तो ये है रिवाइव एंड रिकंस्ट्रक्ट यहाँ पर इस रिपोर्ट का नाम है, जिसने यहाँ पर ये सारी बताई है कि भाई 10 साल लगने वाले हैं चीज़ों को रिकवर होने में।
अब इस रिपोर्ट ने पहले तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स या फिर कंसर्न्स को बताया कि भाई आज के टाइम पर क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम ये बताया कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक अपने आप में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। हमने इतिहास में इस प्रकार का यहाँ पर पेंडेमिक नहीं देखा है और आज के टाइम का सबसे बुरा हेल्थ क्राइसिस यही है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, जिसकी वजह से हमारी इकॉनमी, इनफैक्ट दुनिया भर की इकॉनमी बुरी तरह से सफ़र करी है। दूसरा पॉइंट यहाँ पर प्रॉब्लम के अंदर बताया कि कोविड नाइन्टीन की वजह से इकॉनमी डाउन हुई और जो हमारी ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। इनफैक्ट एक टाइम पे ग्रोथ सही चल रही थी, लेकिन क्या हुआ 2020-21 के अंदर कोविड बहुत तेज़ी से फैल चुका था, दुनिया भर में लॉकडाउन लगा हुआ था, इकॉनमी जो ग्रोथ है वो माइनस में चली गई, माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का यहाँ पे ग्रोथ रेट देखने को मिला था। फिर 2021-22 के अंदर चीज़ें बदली, थोड़ा बहुत यहाँ पे इकॉनमी ग्रो करने लगी, तब 8.9% के आसपास पहुँचा। उसके बाद वापस से डाउन हुआ, फिर अप डाउन ये होता रहा। 2022-23 के अंदर एक्सपेक्टेशन है 7.2% के ग्रोथ की। फिर उसके बाद बताया गया भाई ऐसे ही चलता रहने वाला है आने वाले टाइम तक, ये ऊपर नीचे होता रहेगा, इकॉनमी प्रॉपर ग्रो नहीं कर पाएगी। कोविड नाइन्टीन का जितना भी नुकसान है वो सब अगर हमें ओवरकम करना है, वो सब नुकसान की भरपाई करनी है तो कम से कम 10 साल लगेंगे। 2034-35 तक हम लोग ये सारी चीज़ें रिकवर कर पाएंगे। जिस प्रकार से हालात चल रहे हैं उसके हिसाब से तो यही लग रहा है, ऐसा यहाँ पे आरबीआई की रिपोर्ट ने बताया। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर तीसरा पॉइंट मेंशन करता है, इंडिया आज के टाइम पर सफ़र कर रहा है सबसे बड़े पेंडेमिक की वजह से और उस पेंडेमिक के लॉस की वजह से। मतलब दुनिया भर में किसी कंट्री ने पेंडेमिक की वजह से इतना सफ़र नहीं किया होगा जितना भारत सफ़र कर रहा है। खासकर यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों की जान गई, जॉब गई, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर इसी चक्कर में हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगने वाला है रिकवर होने में। फिर यहाँ पे क्या हुआ, जले पे नमक, वो है रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट। यहाँ पर मुद्दा खराब चल ही रहा था, इकॉनमी डाउन चली रही थी, बीच में रशिया यूक्रेन का विवाद उठ चुका था। अब ये वॉर लगातार चल रहा है, जिसकी वजह से इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारे प्रोडक्ट नहीं आ पा रहे हैं, उनके प्राइसेस बढ़ चुके हैं, तो हाई कमोडिटी प्राइसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। भारत उन चीज़ों को खरीदता भी है, भारत एक सबसे बड़ा तेल इंपोर्टर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब तेल के दाम इंटरनेशनल लेवल पर ही काफ़ी बढ़ चुके हैं, तो वहाँ पर हम लोग को क्राइसिस देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी हालांकि हम लोग रशिया से डिस्काउंटेड ऑयल ले रहे हैं, तो ये सिनेरियो आपको देखने को मिल जाएगा कि रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट भी बीच में आ गया, जिसकी वजह से जो हालात है वो थोड़े से और डाउन हो गए। उसके बाद यहाँ पर एक और प्रॉब्लम बताई गई, प्रॉब्लम है यहाँ पर डी ग्लोबलाइजेशन की। तो देखो एक टाइम पे ग्लोबलाइजेशन चलता था, बट कोविड नाइन्टीन की वजह से डी ग्लोबलाइजेशन हो गया, और डी ग्लोबलाइजेशन की वजह से हम लोग प्रॉपरली क्या कर सकते हैं, मतलब हम लोग प्रॉपरली एक तरीके से व्यापार वगैरह नहीं कर पाए, और आने वाले टाइम पर भी ये सिनेरियो ऐसे ही चलता रहने वाला है। डी ग्लोबलाइजेशन क्या है, देखो इसका मतलब समझते हैं। इसका मतलब यहाँ पर पहले मैं आपको ग्लोबलाइजेशन बताता हूँ, फिर डी ग्लोबलाइजेशन बताता हूँ। ग्लोबलाइजेशन का मतलब समझते हैं। ग्लोबलाइजेशन मतलब बॉर्डरलेस वर्ल्ड, जिसमें कहीं पर भी बॉर्डर नहीं है, आराम से व्यापार चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे गुड्स का फ्लो हो रहा है, पीपल इधर उधर ट्रैवल कर रहे हैं, कैपिटल ट्रैवल कर रहा है, मतलब आराम से यहाँ पर सारी चीज़ें ट्रैवल कर रही हैं, बहुत स्मूथली फ्लो हो रहा है, वो कंडीशन है ग्लोबलाइजेशन की, ठीक है। लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से आइसोलेटेशनिज्म यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा।
आइसोलेशनिज्म देखने को मिल जाएगा बेसिकली। ये यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की वजह से देखने को मिला, जिसकी वजह से यहाँ पर आप लोग देख पाओगे क्या हुआ, कंट्री ने जो ये व्यापार वगैरह है उसको करना रोक दिया और जो ये ग्लोबलाइजेशन है ये डिक्लाइन होने लगा। यानी जो पहले बॉर्डरलेस वाला एरिया हुआ करता था, आपस में फ्लो बहुत बेहतरीन सा चल रहा था, वो चीज़ें ख़राब हो गई और सिनेरियो डी ग्लोबलाइजेशन का आ गया। डी ग्लोबलाइजेशन के अंदर जो इंटरडिपेंडेंसी है वो हो जाती है काफ़ी कम। सब कंट्री अपने ऊपर ध्यान दे रही हैं, अपने ऊपर यहाँ पे ग्रोथ के ऊपर काम कर रही हैं, अपने कंट्री के अंदर प्रोडक्शन वगैरह को बनाने के ऊपर फोकस कर रही हैं। तो यहाँ पे बताया गया भाई कंट्री के बीच का जो ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट है, वो सब यहाँ पे डिक्लाइन हो जाता है। तो ये कंडीशन भी यहाँ पर डी ग्लोबलाइजेशन की देखने को मिल जाएगी। तो रिपोर्ट ने बताया कि भाई ये सारी प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर हमारी इकॉनमी देख रही है और इन प्रॉब्लम से सफ़र कर रही है। फिर उसके बाद इस रिपोर्ट ने बताया भाई इसके अंदर सुधार की भी आवश्यकता है, यानी रिफॉर्म्स भी हम लोग कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। वो सुधार क्या-क्या हो सकते हैं? सबसे पहली चीज़ आपको प्राइस स्टेबिलिटी के ऊपर काम करना होगा। प्राइस स्टेबिलिटी एक सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि अभी प्राइस बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएंगे, उसको स्टेबल करने की आवश्यकता है। दूसरा, यहाँ पर सरकार के ऊपर बहुत सारा कर्जा है, सरकार को इस कर्जे को कम करना होगा, यानी जो गवर्नमेंट डेट है, इस गवर्नमेंट डेट को लगभग आप कह सकते हो जीडीपी के जो 66% है उससे भी बिलो करना होगा, उससे भी नीचे लेकर आना होगा आने वाले 5 सालों के अंदर, क्योंकि ये डेट रहेगा तो सरकार प्रॉपर जो पैसा है वो ज़्यादातर वही कर्जा चुकाने में लगाती रहेगी और ग्रोथ के ऊपर कोई पैसा लग नहीं पाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक, अ, रिफॉर्म ये भी बोला गया, एक चेंज आपको ये भी करना होगा, जो मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसीज़ हैं इसको वापस आपको रीबैलेंस करना होगा, क्योंकि आज के टाइम पर ये दोनों पॉलिसीज़ गड़बड़ा चुकी हैं। ये मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी क्या होती हैं? देखो, मॉनेटरी पॉलिसी का मेजर ऑब्जेक्टिव होता है प्राइस स्टेबिलिटी को मेंटेन करना, यानी एक प्राइस को मेंटेन करके चलना, एक एम्प्लॉयमेंट देना यानी कि रोजगार देना, इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर काम करना, जो कि आज के टाइम पर कंट्री में नहीं देखने को मिल रहा है। ठीक है, इसका बैलेंस बिगड़ चुका है तो इसको वापस से रीबैलेंस करना है। उसके बाद फिस्कल पॉलिसी बात करता है कि भाई डिमांड के अंदर चेंज करना, ठीक है, इन्फ्लेशन यानी जो महंगाई है उसको कंट्रोल करना, जो कंट्री के अंदर ग्रोथ कम होती हुई नजर आ रही है उसको रोकना, तो ये काम होता है फिस्कल पॉलिसी का। तो हुआ क्या यहाँ पर दोनों की दोनों ये जो पॉलिसीज़ हैं वो यहाँ पर आज के टाइम पर इम्बैलेंस हो चुकी हैं, तो इनको वापस से बैलेंस करना होगा, ये यहाँ पर हमारी इस रिपोर्ट ने मेंशन किया है। अब फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी के रिगार्डिंग एक फैक्ट है जो कि आप लोग ध्यान रख सकते हो, डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे यहाँ पर बन सकता है। देखो, जो मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी है दोनों के दोनों यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि यहाँ पर सरकार के दोनों हाथ देखने को मिलेंगे। दोनों फिस्कल पॉलिसीज यहाँ पर सरकार चला रही है, सॉरी दोनों मतलब पॉलिसी मतलब फिस्कल और मॉनेटरी दोनों पॉलिसी। यहाँ पे मेंशन ये किया गया कि देखो ये जो पॉलिसीज हैं इसको लागू किया जाता है सरकार के थ्रू, बट अलग-अलग डिपार्टमेंट्स यहाँ पर इसको देखते हैं। डिपार्टमेंट्स अलग-अलग वो कौन-कौन से, तो मॉनेटरी पॉलिसी को हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करती है और फिस्कल पॉलिसी को हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यहाँ पे इंप्लीमेंट करती है, तो इसके बारे में ध्यान रख सकते हो।
क्लियर हुआ? बाकी यहाँ पर कुछ रिफॉर्म्स के बारे में बताया गया है कि आप लोगों को कुछ चेंजेस की आवश्यकता है। सजेशन यहाँ पर दिए गए। सजेशन क्या क्या दिए गए? पहला सजेशन, आपको क्या करना होगा, लेबर की क्वालिटी को इंक्रीज करना होगा, पब्लिक एक्सपेंडिचर को बढ़ाना होगा, एजुकेशन पे पैसा खर्च हो, हेल्थ के ऊपर पैसा खर्च हो, लोगों की स्किल्स के ऊपर पैसा खर्च हो, तभी यहाँ पर कंट्री के अंदर एक ग्रोथ हम लोग देख सकते हैं, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट का कहना है। दूसरे पॉइंट के अंदर इसने मेंशन किया, देखो इन चीज़ों के अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, वो है रिसर्च और डेवलपमेंट का। और रिसर्च और डेवलपमेंट पर भारत ऑलरेडी बहुत कम पैसा खर्च रहा है। इसको लेकर आपको याद होगा कल हमने द हिंदू के अंदर एक एडिटोरियल भी कवर किया था कि अगर हम लोग टेक्नोलॉजी इनोवेशन की बात करें या साइंस सेक्टर के ऊपर बात करें तो भारत बहुत कम पैसा खर्च कर रहा है रिसर्च और डेवलपमेंट पर as compare to the other countries, जैसे चाइना और ये यूएस हो गया, तो ये बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं अपने इन सेक्टर्स के ऊपर, तो इंडिया को भी ये करना होगा। उसके बाद यहाँ पर तीसरा सजेशन ये दिया गया कि आपको यहाँ पर एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना होगा स्टार्टअप्स के लिए और यूनिकॉर्न्स के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टार्टअप्स आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर यूनिकॉर्न्स बनेंगे, ऐसे ऐसे बड़े बड़े स्टार्टअप जिनकी वैल्यू वन बिलियन डॉलर प्लस यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इससे की वजह से भी हम लोग देख पाएंगे हमारी इकॉनमी ग्रो होगी। तो इस प्रकार का एनवायरनमेंट आप अपने कंट्री के अंदर बनाओ, ये यहाँ पर तीसरा सजेशन है। चौथा सजेशन यहाँ पे बोला गया, आज के टाइम पर बहुत सारी सब्सिडीज़ वगैरह दी जा रही हैं, ठीक है, तो उस सब्सिडीज़ को थोड़ा सा यहाँ पर देखना होगा, उन सब्सिडीज़ के ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। तो ध्यान से आप लोग यहाँ पर सब्सिडीज़ को भी रेगुलेट कर सकते हो, ये यहाँ पे मेंशन किया गया। देन उसके बाद यहाँ पे लास्ट पॉइंट के अंदर बोला गया कि आपको करना होगा हाउसिंग को इंप्रूव करना होगा, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को आपको यहाँ पे इंप्रूव करना होगा, तो यानी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी थोड़ा बहुत पैसा खर्च करना होगा। तो ये कुछ यहाँ पर रिफॉर्म्स हैं, ये कुछ यहाँ पर चेंजेस हम लोग कर सकते हैं, ये यहाँ पर इसके अंदर सजेशन दिए गए। तो सजेशन के अंदर ये तो यहाँ पे कुछ सजेशन हो गए, फिर उसके बाद कुछ और सजेशन भी दिए गए। ये सजेशन भी दिया गया कि भाई इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 को प्रमोट करो। आज के टाइम पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 बहुत ज़्यादा मद्दा आपको देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, इंडस्ट्री 1.0 के बारे में आपने सुना होगा जहाँ पे स्टीम वाटर पावर का इस्तेमाल होता है। इंडस्ट्री 2.0 के अंदर यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ हो रहा है। इंडस्ट्री सॉरी 2.0, इंडस्ट्री 3.0 के अंदर आप देख पाओगे इलेक्ट्रॉनिकल आईटी सिस्टम का इस्तेमाल हुआ। लेकिन इंडस्ट्री 4.0 बात करता है साइबर फिजिकल सिस्टम्स के बारे में, यानी रोबोटिक्स के बारे में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में, थ्री डी प्रिंटिंग के बारे में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में, बिग डेटा के बारे में। तो इनके बारे में बातचीत करते हैं। सब कुछ यहाँ पे एडवांस लेवल की टेक्निक है और इसके अंदर अभी हम लोग काफ़ी पीछे हैं। तो इंडस्ट्री 4.0 को यहाँ पे इंप्लीमेंट करना होगा, ये यहाँ पर इसके अंदर एक सजेशन दिया गया, भाई इसको प्रमोट करो ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आप लोग यहाँ पर साइबर सिस्टम को डेवलप करो अपने कंट्री के अंदर में। प्लस उसके साथ साथ आपको पोल्यूशन के ऊपर भी देखना होगा और जो हमारा आज के टाइम पर टारगेट है नेट ज़ीरो का, उसको हमें अचीव करना होगा, उसके ऊपर भी ध्यान रखना होगा, तभी हम लोग कुछ चेंजेस कर पाएंगे, ऐसा इस रिपोर्ट ने मेंशन किया।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इस रिपोर्ट ने मेंशन किया, अगर आप लोगों को इकॉनमी ग्रो करनी है तो कंट्रीज़ के साथ में अलग अलग देशों के साथ में आपको फ्री ट्रेड अग्रीमेंट करना होगा, जहां पे दोनों कंट्रीज़ के बीच में जब एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा तो उस एक्सपोर्ट इंपोर्ट के दौरान जो extra charges, quota, tariff, duties वगैरह लगाई जाती हैं, जब ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाएगा तो वो ड्यूटीज़ चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे, तो वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कहलाएगा। तो बेसिकली आप अलग अलग देशों के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर सकते हो, जिसके थ्रू आपके कंट्री का व्यापार उस कंट्री के साथ में बढ़ेगा, आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर पाओगे, काफ़ी कुछ जनरेट कर पाओगे, इसके बेसिस पर भी आपकी इकॉनमी ग्रो होगी। तो ये काम कर सकते हो, ऐसा यहाँ पर आरबीआई की इस रिपोर्ट ने मेंशन किया है। क्लियर हुआ? बाकी इंडस्ट्री 4.0 के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फिर लास्ट में यहाँ पे यूपीएससी ने आरबीआई को लेकर 2016 में एक क्वेश्चन पूछा था, वो क्वेश्चन मैंने लगा दिया है। चलो इसको थोड़ा सा अटेम्प्ट करते हैं, क्वेश्चन को कुछ नया यहाँ पर जानने को मिल जाएगा। क्वेश्चन के अंदर बोला गया तीन स्टेटमेंट के बारे में और पूछा गया भाई बता दो कौन सी स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट ये बोलती है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर है इसको अपॉइंट किया जाता है हमारी केंद्र सरकार के थ्रू। फिर उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर बोलता है कुछ प्रोविजंस आपको देखने को मिल जाएंगे हमारे संविधान में जो कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को राइट देता है, और वो सेंट्रल गवर्नमेंट को राइट ये है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी आरबीआई को डायरेक्शन देती दे सकती है पब्लिक इंटरेस्ट के मैटर के अंदर में, ठीक है। उसके बाद तीसरा यहाँ पर स्टेटमेंट बोलता है जो गवर्नर है हमारे आरबीआई का, उसके पास जो भी पावर आती है वो आरबीआई एक्ट के थ्रू आती हैं। तो क्या तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो सकता है? तो यहाँ पर आप देख पाओगे तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट आप लोगों को नजर आएंगे, है ना। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, पहले एक एक करके समझते हैं कि पहला स्टेटमेंट क्या बोलता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था 1 अप्रैल 1935 में, ठीक है। और reserve bank of India act 1934 के हिसाब से यहाँ पर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद यहाँ पे बोला गया, आप लोग देख पाओगे ओरिजिनली जो प्राइवेटली ओन्ड आपको देखने को मिलेगा, इसको ना, मतलब नेशनलाइज किया गया 1949 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। फिर उसके बाद यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आ गया। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को फुल्ली ओन्ड करती है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो मतलब पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। फिर उसके बाद आरबीआई का जो ये अफेयर है यहाँ पे बोला गया इसको गवर्न किया जाता है सेंट्रल बोर्ड डायरेक्टर्स के थ्रू, और यहाँ पर जो भी बोर्ड होता है उसको अपॉइंट किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू। मतलब कि नेक्स्ट स्टेटमेंट भी यहाँ पर करेक्ट है। तो मतलब आप कह सकते हो कहीं ना कहीं ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो that is why यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर आपको डी मिल जाएगा, ठीक है। सॉरी डी नहीं, इसका आंसर आपको सी मिलेगा। वन एंड थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो वन और थ्री यहाँ पर इसके करेक्ट आंसर हो गए। मैंने यहाँ पर डी बोल दिया गलती से। तो वन वाला स्टेटमेंट करेक्ट है इसका, और उसके बाद यहाँ पर इसका थ्री वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि जो यहाँ पर ये टू वाला ऑप्शन है ना कि भाई हमारे संविधान के अंदर ये चीज़ें मेंशनड हैं कि हमारे सरकार के पास राइट है कि वो आरबीआई को डायरेक्शन दे सकती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई भी चीज़ ऐसा हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन नहीं है कि हाँ हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास राइट हो और सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर आरबीआई को डायरेक्शन दे। इस वजह से यहाँ पर सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत है। हमारा आंसर इसका सी हो जाएगा, वन एंड थ्री ओनली।
अगले आर्टिकल पर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, खासकर जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पे हम बात करेंगे S B M U two point zero के बारे में, मतलब कि स्वच्छ भारत मिशन अर्बन वाले एरिया की, मतलब शहर वाले एरिया के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। बेसिक समझते हैं इशू क्या है। मुद्दा यह है कि जो स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 आपको देखने को मिलेगा, इसको लॉन्च किया गया था यहाँ पर, मतलब सॉरी, इसको ये जो हमारा पूरा का पूरा ये स्वच्छ भारत मिशन है, इस मिशन ने लॉन्च किया है national behaviour change communication BCC framework. कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पे लॉन्च करे गए हैं, किसके लिए? शहरों के लिए। कौन से शहर जो कि गार्बेज फ्री हैं, जहाँ पे कूड़ा करकट नहीं देखने को मिलेगा, तो उस गार्बेज फ्री शहर को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए यहाँ पर यह काम किया जा रहा है। और यह स्वच्छ भारत मिशन शहरी वाला जो मिशन है 2.0, इसने यहाँ पर इस प्रकार से गाइडलाइंस को लॉन्च किया। इस आर्टिकल को पीआईबी ने कवर किया, जैसा आप लोग देख पाओगे, Swachh Bharat mission urban 2.0 launches national behaviour change communication framework for garbage free cities. उसके बाद यहाँ पर ये पूरा आर्टिकल मैंने लगा दिया है, चाहो तो आप लोग रीड अप कर सकते हो, अदरवाइज ये डिस्कशन मैं आगे करने वाला हूँ। सब कुछ कॉपी पेस्ट कर दिया गया है। तो नेशनल बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन है क्या? ये बेसिकली एक रूल्स एंड रेगुलेशन है, कुछ फ्रेमवर्क, कुछ रूल लेकर आया जा रहा है। इस रूल का मेजर फोकस क्या होगा कि भाई यहाँ पर उस कंट्री के अंदर जो भी वेस्ट है उस वेस्ट की प्रोसेसिंग हो, प्लास्टिक वेस्ट को मैनेजमेंट किया जाए, उसका अच्छे से मैनेजमेंट किया जाए, ट्रांसपोर्टेशन हो, कलेक्शन हो और उसको अलग कर सकें हम लोग, उसका सेग्रीगेशन हो। तो मतलब बेसिकली पूरा का पूरा गार्बेज के ऊपर यहाँ पे ध्यान रखने की कोशिश की जा रही है। साथ ही साथ यहाँ पे रेमिडिएशन के ऊपर फोकस किया जाएगा। ठीक है, रेमिडिएशन क्या होता है आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। थोड़ा सा रेमिडिएशन के बारे में मैंने यहाँ पर एक आर्टिकल लगा रखा है, आगे मैं कवर करवाऊंगा। तो फिलहाल यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशन ये समझ में आ गए। तो क्या है, जहाँ पर ये जो शहर है जहाँ पे ऑलरेडी कूड़ा बहुत कम है उसको और ज़्यादा मजबूत बनाया जाएगा, फोकस किया जाएगा कि पूरी तरह से वहाँ पर जो कूड़ा वो साफ़ हो जाए, जो प्लास्टिक वेस्ट वगैरह है उसको पूरी तरह से हम लोग मैनेज कर पाएँ। तो ये काम एस बी एम ने किया है। तो मेजर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो यही है एस बी एम, यानी स्वच्छ भारत मिशन यू यानी अर्बन शहर वाला 2.0। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसको लेकर पहले काफ़ी सारे क्वेश्चन मेंस में पूछ लिए गए हैं, इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट है। तो स्वच्छ भारत मिशन की अगर हम लोग बात करें, ध्यान रखना यू यू बोल रहा हूँ अर्बन वाले एरिया की, यानी शहर वाले एरिया की बात हो रही है। एक होता है आर वाला रूरल वाले एरिया की, गांव वाले एरिया की, ठीक है। तो यहाँ पर स्वच्छ भारत मिशन यू 2.0 ने इसको अनाउंस किया गया था बजट 2021-22 के अंदर में। यहाँ पे इसका पहला फेज चला, इसका पहला फेज लॉन्च किया गया लगभग फर्स्ट अक्टूबर 2021 में। सॉरी, इसका पहला फेज नहीं है, इसका दूसरा ही फेज था। यहाँ पर 2.0 को लॉन्च किया था हमने पिछले साल अक्टूबर 2021 में। हमारा फोकस यहाँ पर यह है कि आने वाले पाँच सालों में हम लोग शहरों के अंदर से कूड़े को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे, गार्बेज फ्री शहर यहाँ पे बना देंगे। ये हमारा यहाँ पे फोकस रहने वाला है और इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा आने वाले पाँच सालों के अंदर, 2021 से लेकर 2026 तक यहाँ पर ये पूरा का पूरा मिशन काम करेगा। और इसमें जो पैसा खर्चने वाले हैं वो 1.41 लाख करोड़ रुपए खर्चा जाएगा, ये भी यहाँ पर बताया गया।
ये तो हो गई टू की बात, 2.0 की, तो इसका मतलब 1.0 भी आया होगा पहला वाला। हाँ बिल्कुल, जो एसबीएम का फर्स्ट फेज था इसको लॉन्च किया गया था सेकेंड अक्टूबर 2014 में, 2014 में। और ये वाला जो है इसको कब लॉन्च किया गया? 2021 में, 2.0 2021 यानी पिछले साल लॉन्च किया गया था। और फर्स्ट फेज यहाँ पर 2014 में लॉन्च किया गया था। इसका मेजर मकसद था कि हम लोग ओपन डेफिकेशन फ्री वाला एरिया बना सकें, मतलब जो खुले में शौच हो रहा है उसको पूरी तरह से रोका जा सके, प्लस जो भी सॉलिड वेस्ट है, जो कूड़ा है, उसको मैनेज किया जा सके, ये इसका फोकस था। और ये जो फेज़ टू है ये हमारा अक्टूबर 2019 में ख़त्म हो गया था, ठीक है। बाकी ये मैंने आपको बताया 2.0 का मेजर फोकस यहाँ पर यही रहने वाला है, गार्बेज यानी पोल्यूशन को, सॉरी कूड़े को ख़त्म करना, प्लस जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है उसको रिड्यूस करना, क्योंकि सिंगल यूज़ प्लास्टिक अपने आप में बहुत जानलेवा है, इनफैक्ट हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी और साथ ही साथ यहाँ पर ह्यूमन बींग्स के लिए भी। जब आप लोग प्लास्टिक की लाइफ साइकिल देखते हो तो बहुत ज़्यादा है, जो इनफैक्ट यहाँ पर एक पॉलीथीन बैग जो आप लोग यूज़ करते हो उसको एनवायरनमेंट में फेंक दिया जाए तो उसकी लाइफ साइकिल 20 साल की है, वो 20 साल तक एनवायरनमेंट में ये प्लास्टिक ऐसी पड़ी रहेगी। और जो कॉफ़ी कप होता है उसको फेंक दिया जाए तो यहाँ पे वो 30 साल तक कॉफ़ी कप ऐसी एनवायरनमेंट में पड़ा रहेगा और एनवायरनमेंट को डैमेज करता रहेगा। प्लास्टिक स्ट्रॉ की बात करें तो 200 साल तक ये प्लास्टिक स्ट्रॉ पड़ा रहेगा। प्लस ये जो प्लास्टिक रिंग्स होती है 400 साल तक पड़ी रहेंगी। प्लास्टिक वाटर बॉटल की बात करोगे तो यहाँ पर ये 450 साल तक ये वाटर बॉटल ऐसी एनवायरनमेंट के अंदर पड़ी रहेगी, कुछ नहीं होगा इसको, ये एनवायरनमेंट को ही डैमेज करेगी। कॉफ़ी पॉड हो गया, ये 500 साल तक पड़ा रहेगा। प्लास्टिक कप साढ़े चार सौ साल तक। या डायपर की बात करें तो डिस्पोजेबल डायपर पाँच पाँच सौ साल तक यहाँ पर यह एनवायरनमेंट के अंदर पड़ा रहेगा। प्लास्टिक टूथब्रश जो प्लास्टिक का है वो भी 500 साल तक पड़ा रहेगा। तो ये आप देख पाओगे प्लास्टिक की लाइफ साइकिल अपने आप में बहुत बड़ी लाइफ साइकिल देखने को मिलती है। तो इसको रिड्यूस करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसको लेकर स्वच्छ भारत मिशन यू 2.0 काम करता है। प्लस यहाँ पे फोकस करेगा रेमिडिएशन के ऊपर। अब ये रेमिडिएशन क्या होता है? जैसे कूड़ा करकट है उसके ऊपर हम लोग फ्रेंडली बैक्टीरिया का इस्तेमाल करेंगे। वो फ्रेंडली बैक्टीरिया यहाँ पर ये उसको ईट करेगा, उसको खाएगा, उसको वो सब चीज़ें डाइजेस्ट भी कर लेगा, ठीक है। और वो जो वेस्ट जब ये खा लेगा वो माइक्रोब, उसके पेट में जाकर वो सब वाटर बन जाएगा, हार्मलेस गैस बन जाएगा, और फिर वो सब वाटर जो भी हार्मलेस गैस है वो सब यहाँ पर हमारे नेचर में रिलीज़ कर देगा। तो इस प्रकार के काम भी किया जाता है जिसको हम लोग रेमिडिएशन बोलते हैं। क्लियर हुआ? तो ये भी समझ में आ गया। देन उसके बाद मेंशन करें तो इसी मिशन के अंदर में बोला गया जितना भी वेस्ट वाटर होगा, जो गंदा पानी है, उसको प्रॉपरली हम लोग ट्रीट करेंगे। हम लोग अपने जो वाटर बॉडीज़ आज के टाइम पर क्या हो रहा है, जो गंदा पानी इंडस्ट्री से निकल रहा है, घरों से निकल रहा है, वो सब जाकर पानी में यानी समुद्र में मिल जा रहा है, नदियों में मिल जा रहा है, तो उसको रोकने के ऊपर काम करेंगे इस स्वच्छ भारत मिशन के अंदर में। तो बेसिकली अगर हम लोग बात करें इसका मेजर आउटकम क्या निकल कर आएगा, मेजर आउटकम ये निकल कर आएगा हमें पाँच साल में काम करना है।
जितने भी टाउन हैं सबको open defecation free plus certified towns बनाने हैं, मतलब कि वहाँ पर खुले में शौच बिल्कुल भी ना हो, इसके ऊपर फोकस रखना है, क्योंकि आज के टाइम पर खुले में शौच गांव वाले एरियाज़ में आपको देखने को मिल जाता है या काफ़ी सारे टाउन्स में आपको देखने को मिल जाता है। तो फोकस किया जाएगा कि यहाँ पर टॉयलेट्स बना जाएँ और टॉयलेट्स के अंदर प्रॉपर वाटर अवेलेबल करवाया जाए, इस चीज़ के ऊपर मेजर फोकस करने वाले हैं। प्लस यहाँ पे दूसरा फोकस होगा जितने भी स्टैटुटरी टाउन्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर एक लाख से कम आबादी आपको देखने को मिलेगी, इन आबादी को देखते हुए उस एरिया को हम लोग क्या करेंगे, open defecation plus plus यानी डबल प्लस सर्टिफाइड एरिया बनाएंगे, फोकस करेंगे टॉयलेट्स के ऊपर में। उसके बाद 50% जितने भी स्टैटुटरी टाउन्स आपको देखने को मिलेंगे जहां पर जनसंख्या एक लाख से कम होगी, ठीक है, उसको हम लोग वाटर प्लस यहाँ पे सर्टिफाइड एरिया बनाएंगे। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो, ये बेसिकली हमारा मेजर पर्पज़ है कि बहुत सारे टाउन्स को हम लोग एक अच्छा टाउन बना सकें, वहाँ पे जो हाइजीन है वो मेंटेन कर सकें, साफ़ सफाई को मेंटेन कर सकें और ओपन डेफिकेशन फ्री को हम लोग प्रमोट कर सकें। ये हमारा यहाँ पर मेजर पर्पज़ है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल में आप लोग जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को कवर करने वाले हो। हिमाचल प्रदेश की एक ट्राइब है जहाँ पे बात की हाटी ट्राइब की। तो हाटी ट्राइब काफ़ी चर्चा में है, हाटी ट्राइब यहाँ पे हाटी प्रोनाउंस किया गया है, आप देख पाओगे एक आर्टिकल है या हाटी लिखा हुआ है, हाटी समुदाय, ठीक है। डिस्कस करते हैं इसके बारे में। तो बेसिक क्या है, बेसिक मुद्दा यहाँ पर यह है कि हमारी केंद्र सरकार आज के टाइम पर विचार कर रही है एक मुद्दे पर। वो विचार यह है, हिमाचल प्रदेश की यहाँ, यहाँ पे जो सरकार है हिमाचल प्रदेश की, इन्होंने रिक्वेस्ट करी है हमारी सरकार से कि जो हाथी कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है, इस कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब के अंदर डाल देना चाहिए, शेड्यूल ट्राइब के लिस्ट के अंदर ऐड कर देना चाहिए, ठीक है। ऐसा यहाँ पर हिमाचल प्रदेश सरकार की रिक्वेस्ट है और इस रिक्वेस्ट की प्रॉपरली यहाँ पर सुनवाई की जा रही है। इसके ऊपर पूरी तरह से हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, हमारी केंद्र सरकार, वो विचार कर रही है और पॉसिबिलिटी है कि इस ट्राइब को क्या करेंगे हम लोग, शेड्यूल ट्राइब के अंदर ऐड कर देंगे। इस आर्टिकल को डिटेल से Indian Express ने एक्सप्लेन सेक्शन पर कवर किया कि यहाँ पे हाथीज कौन है हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। प्लस ये लोग यहाँ पर शेड्यूल ट्राइब का स्टेटस क्यों चाहते हैं वो यहाँ पर आप देख पाओगे। ये आप देख पाओगे हिमाचल प्रदेश के कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स बैठे हुए हैं यहाँ पे हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी के साथ में। इस आर्टिकल को डिटेल से Indian Express ने कवर किया है, पूरा आर्टिकल मैंने लगा दिया है। तो आगे चल के डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर इस स्कीम के बारे में जान लेते हैं। देखो, सॉरी ये स्कीम मैंने बोल रहा हूँ, ये ट्राइब के बारे में जान लेते हैं। देखो जो कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है, ये जो कम्युनिटी की बात करें हम लोग हाथी कम्युनिटी की, ये कम्युनिटी बहुत लंबे समय से डिमांड कर रही है। 1967 से ये डिमांड कर रही है कि इनको एक लगभग शेड्यूल ट्राइब के अंदर एक स्टेटस मिलना चाहिए, जो हमारा पूरा लिस्ट है उसके अंदर यहाँ पर एक स्टेटस मिलना चाहिए, ठीक है। ये जो ट्राइबल स्टेटस ये मांग रहे हैं, ये आप लोग देख पाओगे, बहुत लंबे समय से मांग की जा रही है, मैंने आपको बताया। उसके बाद जो इनकी डिमांड है ट्राइबल स्टेटस को लेकर, ये बहुत ज़्यादा मजबूत हो गई है। इनका जैसे कि जो कुंबलीज होता है, कुंबलीज होता है वहाँ पर, कुंबलीज क्या होते हैं जो यहाँ पर इसके बारे में मेंशन किया गया है, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ एक सेकेंड। इनका जो ट्रेडिशनल काउंसिल है, उस ट्रेडिशनल काउंसिल को यहाँ पे कुंबली बोला जाता है। तो इस कुंबली के अंदर काफ़ी बार रिजोल्यूशन पास हो चुका है और इसकी वजह से यहाँ पर इनकी डिमांड लगातार बढ़ती हुई चली गई है। नाउ इन हाथीस कम्युनिटी के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये जो हाथीस हैं यहाँ पर, ये एक तरीके से क्लोज नेट कम्युनिटी है, जिनका नाम कैसे पड़ा, ये हाथीस नाम कैसे पड़ा, इनके ट्रेडिशन की वजह से पड़ा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो पहले के समय पर ये लोग वेजिटेबल्स को उगाते थे, क्रॉप्स, मीट, वूल, ठीक है, इनको यहाँ पर बेचा करते थे। तो यहाँ पे जब इनको बेचा करते थे तो इसी के बेसिस पर ये जो सामान बेचा जाता था ये छोटे-छोटे मार्केट्स के अंदर बेचा जाता था। उन छोटे मार्केट्स को हाथ के नाम से जानते थे हम लोग, ठीक है, तो वो हाथ के नाम से वो मार्केट हुआ करता था। तो इसी की वजह से इस मार्केट के नाम के ऊपर ही इनका हाटीस नाम रख दिया गया है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। बाकी जो ये हटीस हैं जो कि रह रहे हैं ट्रांसगिरी एरिया के अंदर, और साथ ही साथ आप देख पाओगे उत्तराखंड के जौनसर बावर वाले रीजन के अंदर रह रहे हैं। ये पहले यहाँ पर एक रॉयल स्टेट ऑफ सिरमौर का पार्ट हुआ करता था, बाद में यहाँ पर सेपरेट हो गया था, तो ध्यान रख सकते हो। यहाँ पर आप देख पाओगे एक रिजिड कास्ट सिस्टम नज़र आता है, यानी कि कास्ट को लेकर ये काफ़ी हद तक सेंसिटिव देखने को मिलते हैं। इनकी जो अपर कास्ट मानी जाती है, एक भात और खाश, ये दो अपर कास्ट मानी जाती हैं, और एक कास्ट यहाँ पर है बदोइस करके, ये, ये यहाँ पर लोअर कास्ट मानी जाती है। और यहाँ पे जो इंटर कास्ट मैरिज वगैरह है, अगर हम लोग बात करें ट्रेडिशनल बेसिस पर तो वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे मतलब आप कह सकते हो कि अगेंस्ट में रहा करते, इंटर कास्ट मैरिज यहाँ पर नहीं हुआ करती थी, आप लोग ध्यान रख सकते हो। तो मतलब कास्ट को लेकर काफ़ी सेंसिटिव है ये ट्राइब्स, मैंने आपको बताया। प्लस ये टोपोग्राफिकल डिसएडवांटेजेस की वजह से, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया हिमाचल प्रदेश के इस वाले रीजन के अंदर ये ट्राइब्स पाई जा रही है, तो इस वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि इनको बहुत सारे डिसएडवांटेज मिल रहे थे। डिसएडवांटेज किस प्रकार के, तो इनके पास यहाँ पे प्रॉपर एजुकेशन नहीं पहुँची है, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट नहीं पहुँचा है, इसकी वजह से यहाँ पर इनको काफ़ी सारे डिसएडवांटेज मिले हैं। डिसएडवांटेज इसलिए मिला क्योंकि ये रीजन जो है, इस रीजन के अंदर आप देख पाओगे प्रॉपर एजुकेशन वगैरह नहीं है, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट वगैरह नहीं देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर रीजन में। नाउ ये जो हाथीज हैं ये गवर्न करते हैं, बेसिकली इनको गवर्न किया जाता है एक ट्रेडिशनल काउंसिल की तरह से, और एक ट्रेडिशनल काउंसिल जिसको हम लोग कुंबली बोलते हैं, तो ट्रेडिशनल काउंसिल यहाँ पर इनको गवर्न करता है, तो आप लोग इसके बारे में भी ध्यान रख सकते हो। तो ये हुआ हमने बात की हाथी ट्राइब के बारे में जो कि अभी चर्चा में है, ठीक है। बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया कि क्या मांग की जा रही है, ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। मांग ये की जा रही है इनके थ्रू, वो यह है कि यहाँ पर इनको शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में डाल देना चाहिए। तो शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट वाला मुद्दा क्या है, इसको थोड़ा सा समझते हैं। शेड्यूल ट्राइब क्या होता है इसको थोड़ा समझते हैं। देखो शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में हमारे संविधान में आर्टिकल 366 क्लॉज 25 और आर्टिकल 342 आपको देखने को मिलेगा। आर्टिकल 366 क्लॉज 25 यह बोलता है हमारे संविधान का, यह बात करता है शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में।
और ये बोलता है जो भी शेड्यूल्ड हैं in accordance with article 342 of the constitution, वो यहाँ पे शेड्यूल्ड ट्राइब है। तो मतलब कि इसको, इस आर्टिकल जो आप देखोगे तो ये आर्टिकल एक और आर्टिकल के बारे में बात करता है, वो है आर्टिकल 342। आर्टिकल 342 ये बोलता है कि भाई सिर्फ और सिर्फ वो कम्युनिटी जो कि यहाँ पर डिक्लेयर करी जा रही है प्रेसिडेंट के थ्रू, प्रेसिडेंट यहाँ पर एक इनिशियल पब्लिक नोटिफिकेशन के थ्रू या फिर एक एक्ट को अमेंड करके यहाँ पर उसको शेड्यूल्ड ट्राइब नोटिफाई कर रहे हैं, कोई शेड्यूल्ड ट्राइब है तो उस शेड्यूल्ड ट्राइब को ही हम लोग इस शेड्यूल्ड ट्राइब के लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, ये यहाँ पे मेंशन किया गया। ठीक है, तो पहले यहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब को नोटिफाई करना होगा और वो भी यहाँ पर डिक्लेयर किया जाएगा। कैसे हमारे प्रेसिडेंट यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे, एक इनिशियल पब्लिक नोटिफिकेशन के थ्रू या फिर किसी एक्ट को अमेंड करके यहाँ पर उसको शेड्यूल्ड ट्राइब डिक्लेयर किया जाएगा। लेकिन हमारा संविधान शेड्यूल्ड ट्राइब को लेकर काफ़ी शांत रहता है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में ज़्यादा यहाँ पर चर्चा की नहीं जाती है। इनफैक्ट यहाँ पर बोला जाता है शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो भी हमारे ट्राइब्स पीपल हैं, जोग्राफिकल आइसोलेशन की वजह से, क्योंकि अलग से इनका एरिया पड़ जाता है, प्लस यहाँ पर सोशल एजुकेशन के अंदर काफ़ी बैकवर्ड रह गए हैं, ठीक है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस यहाँ पे आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगी। इसकी वजह से जो शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटीज़ है वो दूसरे कम्युनिटीज़ से काफ़ी डिफरेंट मानी जाती है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। प्लस संविधान भी काफ़ी हद तक चुप रहता है जब हम लोग शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में बात करते हैं। नाउ शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करें तो बहुत सारे प्रकार के आपको ये ट्राइबल पीपल नज़र आते हैं। इसमें से जो 75 शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं वो यहाँ पर पीवीटीजी के कैटेगरी के अंदर है, तो ध्यान रखना। देखो बहुत सारी ट्राइब्स पाई जाती हैं, उसमें से 75 ट्राइब्स पीवीटीजी हैं, मतलब कि पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, यानी कि ऐसी ट्राइबल ग्रुप जो कि काफ़ी खतरे में है, जिनकी पॉपुलेशन लगातार डिक्लाइन हो रही है, जिनके अंदर एजुकेशन को लेकर अगर हम लोग बात करें तो एजुकेशन बहुत ज़्यादा कम आपको देखने को मिल जाएगी और इकॉनमी बहुत ज़्यादा सीमित सी इकॉनमी है, बस खाली यहाँ पर गुजारा चल रहा है। तो वो बेसिकली जो ट्राइब है वो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जिनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा कम बची हुई है। अब इन शेड्यूल्ड ट्राइब्स की प्रोटेक्शन के लिए हमारी सरकार ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स उठाए हुए हैं, बहुत सारे एक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए वर्क करते हैं, तो इन एक्ट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि पहला एक्ट है scheduled tribe and other traditional forest dweller recognition of forest right act 2006। उसके बाद provision of the panchayat extension to the scheduled area act, जिसको हम लोग पेसा एक्ट के नाम से जानते हैं। फिर minor forest produce act 2005, SC and ST prevention of atrocities act हो गया, ट्राइबल सब प्लान स्ट्रेटजी हो गया। तो ये अलग-अलग आपको इनिशिएटिव देखने को मिलता है। इन इनिशिएटिव को मैंने क्यों बताया, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं इनिशिएटिव को लेकर। आपको ही पता होगा मेंस के अंदर यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि हाँ भाई यहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब्स क्या है, कहाँ कौन-कौन से आर्टिकल के अंदर हमारे संविधान में मेंशनड है। देन उसके बाद आपसे पूछ लिया जाएगा कि सरकार ने क्या-क्या इनिशिएटिव्स यहाँ पर उठाए हैं रिगार्डिंग शेड्यूल्ड ट्राइब। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर क्वेश्चन बन जाते हैं। आई होप आप लोग को एक एक बात काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुकी है। देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल के अंदर हम लोग डिस्कशन करेंगे स्लॉथ बियर के बारे में। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर 3 एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है।
तो अभी हुआ क्या, न्यूज़ ये निकल कर आती है, दो स्लॉथ बियर हैं जिनको अभी रेस्क्यू किया गया, बचाया गया फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के थ्रू। तो यहाँ पर एक गांव में बचाया गया है झारखंड के अंदर में, जो पीपल ऑफ एनिमल ग्रुप है इसके through. People of animal group क्या है, तो ये बेसिकली एक एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलता है, यानी कि पशु कल्याण के लिए काम करता है, जिसको फाउंड किया गया था मनेका गांधी के थ्रू। तो अभी दो स्लॉथ बियर्स को बचाया गया, इसके ऊपर आर्टिकल पब्लिश हुआ है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को स्लॉथ बियर के रिगार्डिंग काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, जिसके रिगार्डिंग क्वेश्चन बन जाता है। स्लॉथ बियर यहाँ पे पाया जाता है श्रीलंका के अंदर, इंडिया के अंदर, भूटान के अंदर और नेपाल के अंदर में। खासकर जो लो लैंड एरियाज आपको देखने को मिल जाएंगे, नीचे स्तर वाले एरिया, वहाँ पे स्लॉथ बियर पाया जाता है। स्लॉथ बियर जो यहाँ पे प्राइमरली क्या खाता है, तो कुछ कीड़े मकोड़े हो गए, चींटियाँ हो गई, तो इनको यहाँ पर ही खाता है। स्लॉथ बियर कैसा दिखता है तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ये इसका फ्रंट से इमेज हो गया, तो और साथ ही साथ यहाँ पर इसका साइड से इमेज हो गया। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये स्लॉथ बियर नज़र आता है। आगे बात करते हैं, अभी हम लोगों ने देखा कि क्या खाता है, हमने डिस्कस किया। इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो साइंटिफिक इसका नेम है मेलो सॉरी मेलोर्सस यूरेसिनस करके यहाँ पर इसका नाम देखने को मिलेगा, मेलोर्सस यूरेसिनस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। हैबिटेट की बात करें तो ये आपको देखने को, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जंगल वाले एरिया में देखने को मिल जाएगा, और जंगल वाले एरिया के साथ साथ श्रीलंका, इंडिया, भूटान, नेपाल के अंदर ये स्लॉथ बियर पाया जाता है। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें, क्योंकि इसको लेकर क्वेश्चन बन जाता है, आपको मैं दिखाऊंगा यूपीएससी ने पहले भी इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। तो प्रोटेक्शन स्टेटस के अंदर जो इसका आईयूसीएन रेड लिस्ट है, इसके अंदर वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है। वल्नरेबल मतलब कि इसकी जो जनसंख्या है वो काफ़ी खतरे में है, इसको अगर प्रोटेक्शन नहीं मिली तो ये प्रजाति खत्म हो जाएगी। उसके साथ साथ जो Indian wild life protection act 1972 है, इस एक्ट के शेड्यूल वन के अंदर यहाँ पर इस प्रजाति को रखा गया है। प्लस इस प्रजाति को खतरा क्या है इसको समझते हैं। ये जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है इसको भी आगे मैं समझाऊंगा, थोड़ा सा वेट करो। अभी फिलहाल अगर हम लोग बात करें इस प्रजाति को खतरा क्या है, देखो खतरा यह है कि जो भी जहाँ पर भी ये रहता है, ठीक है, जो हैबिटेट है जहाँ पे ये प्रजाति पाई जाती है, उस हैबिटेट के अंदर एक बहुत बड़ा लॉस देखने को मिल रहा है। प्लस इस जानवर की इलीगल तरीके से ट्रेडिंग होती है इसके बॉडी पार्ट्स की वजह से। प्लस यहाँ पर बहुत सारा मतलब इस बियर की साइड से बहुत ज़्यादा अग्रेसिव बिहेवियर दिखा दिया जाता है, ठीक है। कभी कभी ये जो बियर है बहुत सारी फसलों को डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से यहाँ पर इंसान जो है इसको मार देते हैं। तो बहुत सारे थ्रेट्स यहाँ पर इस जानवर को लेकर देखने को मिलते हैं, बहुत सारे यहाँ पर खतरा है और इसी खतरे की वजह से ये वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर पहुँच चुका है, जिस प्रकार से इसकी जनसंख्या खत्म हो रही है। देन उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये वाली जो प्रजाति है ये Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल वन के अंदर रखी गई है।
तो ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या है, इसको समझते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर आपको छः शेड्यूल्स देखने को मिलेंगे। Schedule one, schedule two, schedule three and four, schedule five और शेड्यूल सिक्स। शेड्यूल वन क्या बोलता है? शेड्यूल वन ये बोलता है कि जितनी भी प्रजातियां आपको देखने को मिलती हैं, मतलब कोई भी प्रजाति है जो इसको शेड्यूल वन के अंदर डाल दिया गया, मान लो अभी स्लॉथ बियर को शेड्यूल वन के अंदर डाला गया, तो यहाँ पर यह बोला गया कि इस प्रजाति को एक प्रोटेक्शन दिया जाएगा, बहुत हार्ड प्रोटेक्शन दिया जाएगा। प्लस यहाँ पे अगर कोई भी उसको मारता है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि उस प्रजाति को ख़त्म करने पर लगा रहता है, तो उस व्यक्ति के अगेंस्ट में पेनल्टीज़ वगैरह चार्ज की जाएंगी, ठीक है। अगर इस कानून के अगेंस्ट में जाता है तो उस व्यक्ति को ऊपर यहाँ पे काफ़ी सारी पेनल्टी चार्ज की जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पर जानवर की प्रोटेक्शन के लिए शेड्यूल वन काम करता है। दूसरा, डब्ल्यू पी ए का शेड्यूल टू की बात करें तो जो भी जानवर इस शेड्यूल टू की लिस्ट के अंदर आ जाता है उसको भी एक हाई प्रोटेक्शन दी जाती है। तो मतलब उसको आप लोग हंट नहीं कर सकते, उसका शिकार नहीं कर सकते हो। अगर करोगे तो अगेन यहाँ पर आपके खिलाफ एक पेनल्टी चार्ज की जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर डब्ल्यू पी ए के अंदर शेड्यूल थ्री और शेड्यूल फोर आपको देखने को मिल जाएगा। नाउ ये जो लिस्ट है ये यहाँ पर अगेन कुछ प्रजातियों के लिए है जो कि एंडेंजर्ड नहीं है, ठीक है, जो कि एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर नहीं देखने को मिलेंगे। इसके मत, अंदर मतलब कि एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर नहीं है, मतलब ठीक ठाक इनकी जनसंख्या है, लेकिन यहाँ पे क्या है, इनको भी एक प्रोटेक्शन दी जाती है और पेनल्टी भी। मान लो अगर कोई यहाँ पर इसका वोलेशन करता है इन रूल्स का, तो अगेन यहाँ पर आप कह सकते हो उसके ऊपर पेनल्टी चार्ज की जाएगी। तो मतलब जानवर को प्रोटेक्शन देने के ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं, लेकिन पेनल्टी जो होगी वो ऊपर वाले दो केसेस से कम होगी, ये भी मेंशन किया गया। फिर उसके बाद इसी एक्ट का शेड्यूल फाइव क्या बोलता है, ये शेड्यूल के अंदर मेंशन किया गया कि कुछ ऐसे जानवर होते हैं जिनको आप लोग हंट कर सकते हो, जिनका शिकार कर सकते हो। फिर उसके बाद last schedule, schedule six, schedule six के अंदर बात करें तो इस लिस्ट के अंदर कुछ प्लांट्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, जिनको हम लोग यहाँ पर कल्टीवेट वगैरह नहीं कर पा रहे हैं, जिसको पूरी तरह से यहाँ पे फॉरबिड कर दिया गया है, ठीक है, वो यहाँ पर शेड्यूल सिक्स के अंदर रखे गए हैं। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग यहाँ पर इसको काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे। मतलब कि यहाँ पर देखो शेड्यूल सिक्स के अंदर वो सारे प्लांट्स आपको देखने को मिल जाएंगे जिनको कल्टीवेशन करने से मना कर रखा है। क्लियर हुआ? तो ये हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के छः शेड्यूल्स हो गए। उसके बाद जैसे मैंने बोला था यूपीएससी ने 2012 में क्वेश्चन पूछा था, इसको 2012 के अकॉर्डिंग से ही सॉल्व करना होगा। यहाँ पे डायरेक्टली इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि किस जानवर का आ, जो स्टेटस है वो क्या है। देख पाओगे क्वेश्चन बोलता है which one of the following groups of animal belong to the category of endangered species. यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन के अंदर अलग अलग जानवरों के नाम दिए गए हैं और पूछा गया यहाँ पर कि कौन सा ऐसा एक ऑप्शन है जहाँ पर सभी जानवर एंडेंजर्ड स्पीशी के अंदर है, मतलब कि उनकी जान को काफ़ी बड़ा खतरा देखने को मिलेगा। ऑप्शन के अंदर मेंशन किया गया great Indian bustard, musk deer, red panda, Asiatic wild ass.
ऑप्शन बी के अंदर कश्मीर स्टैग, चीतल, ब्लू बल, उसके बाद यहाँ पर great Indian bustard. Option C के अंदर snow leopard, swamp deer, rhesus monkey and sarus. Option D के अंदर lion tailed macaque, blue bull, blue bull, उसके बाद यहाँ पर हनुमान लंगूर और चीतल। तो ये नाम देखने को मिलेंगे। वैसे इसका डायरेक्टली आंसर मैं आपको बताऊं तो 2012 के अकॉर्डिंग इसका करेक्ट आंसर आपको ए देखने को मिलेगा, great Indian bustard, musk deer, red panda और एशियाटिक वाइल्ड एस। यहाँ पर ये कुछ ऐसे जानवर हैं जो कि एंडेंजर्ड स्पीशी की कैटेगरी के अंदर देखने को मिलता है, जिनकी जान को काफ़ी बड़ा खतरा है। इसको लेकर आपको ये पूरा का पूरा डेटा देखने को मिल जाएगा। Great Indian bustard critically endangered, musk deer endangered, red panda endangered, Asiatic wild ass near threatened, ठीक है, खत्म होने की कगार पर है। कश्मीरी स्टैग लीस्ट कंसर्न, मतलब कि इसकी अच्छी खासी प्रजाति है अभी, चीतल की अच्छी खासी प्रजाति है, ब्लू बल की, ब्लू बुल की, बल कह रहा हूँ बार बार, बुल, तो यहाँ पर इसकी भी अच्छी खासी प्रजाति है। स्नो लेपर्ड वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। तो क्या है, इस क्वेश्चन को बताने का मेजर पर्पस बस यही है कि जो भी जानवर चर्चा में आता है उसका आईयूसीएन स्टेटस ध्यान रखना। जैसे स्लॉथ बियर के बारे में चर्चा की गई तो स्लॉथ बियर यहाँ पे वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है। इस प्रकार से यहाँ पे क्वेश्चन बन जाते हैं। ओके, देन उसके बाद यहाँ पर ये हमारा लास्ट आर्टिकल था। अब फटाफट हम लोग क्या करेंगे, अपने वीडियो का रिवीजन करेंगे, देखेंगे हमने क्या क्या डिस्कशन किया है। तो एक बेसिकली ओवरव्यू लेंगे जिससे आप लोग चीज़ें थोड़ा सा माइंड में रख पाओगे, क्योंकि काफ़ी कुछ हमने पढ़ा हुआ है। और मैं कोशिश करूँगा कि कल से जो लास्ट में क्वेश्चन लगाते हैं वो क्वेश्चन भी आप लोग के लिए लगा दिया जाए, ठीक है। काफ़ी सारे लोग परेशान रहते हैं, क्वेश्चन लगा दिया करो, तो वो लगा दूंगा मैं। वैसे यहाँ पर आप लोग वीडियो को अच्छे से सुन रहे हो तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे कोशिश करूँगा कि मैं लगा सकूँ। अदरवाइज़ मुझे काफ़ी टाइम लग जाता है इन चीज़ों को रिसर्च करने में, फिर कंटेंट तैयार करने में। मैंने आपको बताया था मुझे चार चार घंटे लग जाते हैं इस पीपीटी को प्रिपेयर करने में, बिल्कुल इतना ही टाइम लगता है। फिर रिकॉर्डिंग करने के बाद यहाँ पे पाँच घंटे लग जाते हैं। सुबह मॉर्निंग के वीडियो में मुझे चार पाँच घंटे लग जाते हैं, तो यहाँ पर दस बारह घंटे में इन वीडियोज़ पर निकल जाते हैं। बाकी मेरा दूसरा काम नहीं हो पाता है, तो इस वजह से मैं मतलब कि क्वेश्चन निकालने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है। तो मैं सोचता हूँ कि यार यहाँ पर वीडियो ना रुक जाए, दैट इज़ वाई यहाँ पर मैं कोशिश करता हूँ <laughs> कि थोड़ा सा यहाँ पे अवॉइड कर सकूँ। बट यहाँ पे कोशिश ये रहेगी, मैं कोशिश तो डेली करता हूँ कि यार क्वेश्चन लगा दिया जाए, लेकिन काफ़ी रात हो जाती है मुझे वीडियो रिकॉर्ड करते करते, ठीक है, फिर इसी चक्कर में ये काम नहीं हो पाता। चलो कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूँगा कि लगा सकूँ, थोड़ा सा और टाइम दे सकूँ इस पूरे वीडियो के अंदर में। बाकी रिवीजन की बात करें तो सबसे पहले आर्टिकल में हमने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में डिस्कशन किया। सुप्रीम कोर्ट ने भी दो महीने दिए हैं हाई कोर्ट को, स्टेट को कि भाई क्रिमिनल ट्रायल के अंदर आपको सुधार करना होगा, सुधार आप लोग कर सकते हो। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया एक रूल के बारे में और उसने बताया कि हाँ बिल्कुल हमें इन्वेस्टिगेशन वगैरह के अंदर, ट्रायल के अंदर चेंजेस करने चाहिए। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम क्या होता है हम लोगों ने इसको समझा, ठीक है। फिर उसके बाद हमने समझा कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्वियस सी बात है अपराध को यहाँ पे कम करने के लिए जिस, जिस जस्टिस सिस्टम को लेकर आया गया। बाकी यहाँ पर क्या क्या आवश्यकता है इसके अंदर चेंजेस करने की वो हमने डिस्कस किया कि भाई पुराने ज़माने का लॉ है, अब यहाँ पर चेंज करना होगा। प्लस यहाँ पे इसका मिसयूज़ काफ़ी हो रहा है। प्लस यहाँ पर जस्टिस के अंदर जो केसेस हैं वो काफ़ी पेंडिंग चल रहे हैं, तो जस्टिस डिले और जस्टिस डिनाइड वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे लागू होता है।
उसके बाद हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि इंडिया के अंदर बहुत से लोग अंडर ट्रायल प्रिजनर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जिनको जो कि बिल्कुल कॉन्विक्ट साबित नहीं हुए हैं, जिनके ऊपर ट्रायल वगैरह चल रहा है। तो इस चीज़ को देखते हुए भी हम लोग को इसके अंदर एक बदलाव की ज़रूरत है। बाकी यहाँ पर पुलिस के अंदर काफ़ी सारे करप्शन और बाकी सारे ह्यूज वर्कलोड देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर भी एक बदलाव की आवश्यकता है। प्लस क्या बदलाव कर सकते हैं वो यहाँ पर सजेशन दिए गए कि भाई जजेस की यहाँ पर जो पॉपुलेशन है उसको बढ़ाओ, प्लस विक्टिम्स को कंपनसेशन दो, प्लस यहाँ पर एक दूसरा तरीका लेकर आओ ताकि केसेस को जल्द से जल्द हम लोग सॉल्व कर सकें। देन उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया आरबीआई की रिपोर्ट है करेंसी और फाइनेंस के ऊपर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पर करेंसी फाइनेंस को लेकर एक रिपोर्ट पब्लिश करी है और बताया कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी सारा लॉस हुआ है और इस लॉस को रिकवर होने में लगभग दस साल लग जाएंगे और दस साल बाद यहाँ पर ये सारा लॉस रिकवर होगा। तो आरबीआई की इस रिपोर्ट का नाम है रिवाइव एंड रिकंस्ट्रक्ट, ध्यान रख सकते हो। बाकी सारी इस रिपोर्ट ने काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स डिस्कस की गई हैं। प्रॉब्लम्स क्या है कि भाई यहाँ पर इकॉनमिक ग्रोथ हमारी काफ़ी डाउन देखने को मिली है, पेंडेमिक की वजह से काफ़ी लॉस हुआ है, उसके बाद रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट की वजह से सिचुएशन और ख़राब हो गई, डी ग्लोबलाइजेशन का कॉन्सेप्ट यहाँ पे लागू होता हुआ नजर आएगा जहाँ पे प्रॉपरली व्यापार नहीं हो पाया है। प्लस यहाँ पे आप देख पाओगे काफ़ी सारे चेंजेस मेंशन किए गए हैं कि हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं, प्राइस स्टेबिलिटी के ऊपर काम कर सकते हैं, ठीक है। जो सरकारी डेट है, सरकारी यहाँ पर आपको आ, मतलब कि बहुत सारा कर्जा देखने को मिलेगा, उसको हम लोगों को कम करना होगा। मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी को वापस से रीबैलेंस करना होगा, इसके अंदर सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो चुकी है। फिर उसके बाद यहाँ पे अलग अलग मेजर्स दिए कि भाई रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी पैसा खर्च हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पैसा खर्च हो, तब जाके यहाँ पे काम होने वाला है। इंडस्ट्रियल 4.0 को प्रमोट करना होगा, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यहाँ पे करने होंगे अलग अलग कंट्रीज़ के साथ में। देन उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन सॉल्व किया था हमने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लेकर। उसके बाद यहाँ पे अगले आर्टिकल में हमने स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के बारे में डिस्कशन किया, खासकर अर्बन वाले एरिया के बारे में। यहाँ पे हम लोगों ने जाना कि भाई ये नेशनल बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन क्या है, जहाँ पे फोकस कर रहे हैं हम लोग गार्बेज फ्री सिटी को और ज़्यादा मजबूत करना। प्लस स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के बारे में हमने डिस्कशन किया, इसका फेज़ वन लॉन्च किया गया था 2014 में और फेज़ टू यहाँ पे पिछले साल 2021 अक्टूबर में लॉन्च किया गया था। इसका पाँच साल का इसका गोल है कि भाई आने वाले टाइम पर हम लोग काफ़ी सारे शहरों के अंदर प्लास्टिक वगैरह को कम कर देंगे, ये मेजर फोकस है। इसका आउटकम क्या क्या हो सकते हैं वो हमने डिस्कस किया। ओपन डेफिकेशन फ्री बनाने का हमारा फोकस है, मतलब कि खुले में शौच ना हो, उसके ऊपर फोकस किया जा रहा है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की हतीस कम्युनिटी के बारे में डिस्कशन किया। तो यहाँ पर हमारी जो केंद्र सरकार है वो यहाँ पे विचार कर रही है कि आखिरकार यहाँ पे इन कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट के अंदर डाल देना चाहिए, इंक्लूड कर देना चाहिए या नहीं कर देना चाहिए, इसको लेकर यहाँ पे विचार चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको बताया इन कम्युनिटी के बारे में हतीस कम्युनिटी क्या है, प्लस शेड्यूल ट्राइब को लेकर आर्टिकल 366 और आर्टिकल 342 यहाँ पर मेंशन किया गया है, इसको डिस्कस किया। देन उसके बाद यहाँ पे हमने जाना पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के बारे में, प्लस सरकारी इनिशिएटिव क्या क्या है ये हमने डिस्कस किया। देन स्लॉथ बियर के बारे में हम लोगों ने जाना कि स्लॉथ बियर आज के टाइम पर देखने को मिला, इसको रेस्क्यू किया गया, इसको बचाया गया है। और स्लॉथ बियर को लेकर काफ़ी सारे कंसर्न्स देखने को मिलते हैं, इसकी प्रजाति काफ़ी ख़त्म हो रही है, श्रीलंका, इंडिया, भूटान, नेपाल में पाई जाती है। इसका साइंटिफिक नेम मेलोर्सस यूर्सिनस इसका साइंटिफिक नेम देखने को मिल जाएगा। वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर इसका आईयूसीएन स्टेटस देखने को मिलेगा।
Plus wild life protection act के अंदर शेड्यूल वन के अंदर आता है, खतरा इसको काफ़ी सारा है। यह वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स क्या होते हैं इसको हमने समझा। फिर यूपीएससी का 2012 का एक हमने क्वेश्चन किया और यहाँ पे इस क्वेश्चन के थ्रू हमने समझा कि कोई भी जानवर चर्चा में आता है तो उसका आईयूसीएन स्टेटस कवर कर लेना है। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।